आप यहाँ से सबसे पहले यहाँ पर लाइव प्रूफ देख लीजिए कि हमने यहाँ पे कितना रुपये अर्न किया है। यहाँ से हमने एक एच डी एफ सी का credit card अप्लाई किया है तो जिसका मुझे यहाँ पर दो हज़ार रुपये मिला और एक एक्सिस बैंक का credit card हमने अप्लाई किया है जिसका यहाँ पर एक उन्नीस सौ निन्यानवे रुपया, यहाँ पर निन्यानवे रुपया अस्सी पैसा मिला है। और एक हमने एस बी आई का credit card अप्लाई किया है जिसका मुझे पंद्रह सौ रुपया मिला है। तो इस तरीके से आप भी जो है कि credit card अप्लाई करके घर बैठे बैठे कम से कम आप यहाँ पर इस तरीके से एक अगर आप credit card अप्लाई करते हैं किसी का भी अपना या फिर अपने फ्रेंड का, या फिर आप किसी को लिंक रेफर कर देते हैं और वो खुद से credit card अप्लाई करता है तो भी आपको इस तरीके से आपके अकाउंट में पैसे आते रहेंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप क्रेडिट अप्लाई करके दिन के दो हज़ार या फिर चार हज़ार छः हज़ार रुपये आप एक दिन के आप जो है कि कमा सकते हैं। आप लोग वीडियोस को एंड तक देखते नहीं है, स्किप करके देखते हैं, इसीलिए आप लोग अर्निंग नहीं कर पाते हैं। तो आप वीडियोस को जो है कि कंप्लीट देखिए, आप बिना स्किप किए। आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट।
टोटल अर्निंग की और बात
आप यहां से देख सकते हैं कि हमने यहां से भी टोटल अर्निंग जो है कि कितना किया है। तो इस तरीके से आप भी अपने मोबाइल फ़ोन से आप जो है कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको credit card अप्लाई करना है या फिर आप नहीं करना चाहते हैं तो आप अपने दोस्तों को या फिर कहीं पे लिंक्स रेफर कर दीजिए। और जैसे ही कोई अप्लाई करता है credit card तो आपको एक कार्ड का मिनिमम जो है कि एक हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये मिलेगा। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। यहाँ पर एक्सिस बैंक का credit card है, Axis bank my my zone credit card. यहाँ से अगर आप अप्लाई करते हैं या फिर किसी को भी आप अप्लाई कराते हैं तो आपको यहाँ पर कितना मिलेगा, दो हज़ार रुपये रिवॉर्ड मिलेगा, यानी कि दो हज़ार रुपये मिलेगा। तो आपको क्या करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक है और वहाँ पर काफ़ी सारा आपको लिंक मिल जाएगा कि आप कौन सा credit card अप्लाई करना चाहते हैं। तो जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना मोबाइल नंबर से ओटीपी से आपको वेरीफाई करना होगा। उसके बाद इस वाले ऑप्शन में आ जाएंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे अर्न टू थाउजेंड पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपको यहाँ पर कुछ सेकेंड जो है वेट करना है कि आपका जो रिवॉर्ड है ये एक्टिवेट हो रहा है और उसके बाद नेक्स्ट का जो भी प्रोसेस है वो आएगा, उसको आपको फिल करना है। और आपको ये भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, अगर आप नहीं चाहते हैं अप्लाई करना, कैसे आप लिंक रेफर करेंगे कि ताकि कोई भी अगर credit card अप्लाई करता है तो जो भी रिवॉर्ड है, जो भी कैशबैक है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट होता रहेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पर credit card, यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन। और बहुत लोगों को लगता है कि हमारा जिस बैंक अकाउंट में अकाउंट है उसी का credit card मिल सकता है, तो ऐसा नहीं है। अगर आपके पास कोई भी एक बैंक अकाउंट है तो आपको किसी भी बैंक का credit card मिल सकता है और किसी भी बैंक का आप credit card अप्लाई कर सकते हैं। मेरे पास एक्सिस बैंक का दो credit card है, जबकि मेरा एक्सिस बैंक में बैंक अकाउंट नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये आपसे पूछ रहा है क्या आप एक्सिस बैंक के कस्टमर हैं, तो आपका अगर अकाउंट है तो आप येस कर सकते हैं, अगर आपका नहीं है तो नो पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हमारा नहीं है तो हम नो पर क्लिक करेंगे और जैसे आप नो पर क्लिक करते हैं तो ये वाला फॉर्म आपके सामने आ जाता है। यहाँ से आपको मोबाइल नंबर है, जो आप मोबाइल नंबर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर हो गया, पैन कार्ड नंबर हो गया, जो भी आपका जिस एड्रेस पर रहते हैं वो आपको पिन कार्ड आपको एंटर करना है। जो भी आपका एनुअल इनकम है, वो सालाना जो इनकम है वो आप एंटर करेंगे। और उसके बाद यहाँ से एंटर कैप्चा, जो यहाँ पर कैप्चा शो होगा, यहाँ से आपको कैप्चा एंटर करना है। फिर आप यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक करें। यहाँ पर कैप्चा जो है कि आ चुका। अगर आपके यहाँ पर कैप्चा नहीं शो करता है तो आप यहाँ से इसको पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर कैप्चा आ जाएगा। और यहाँ पर सारा डिटेल हो गया, mobile number, PAN card number, pin code, annual income, captcha. उसके बाद जैसे आप यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ये वाला जो नेक्स्ट पर जो ऑप्शन है, उसके बाद यहाँ पे आपके सामने फिर से एक बार कार्ड को सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा कि आप कौन से credit card जो है वो आप लेना चाहते हैं। जैसे एक्सिस बैंक का न्यू credit card हो गया, यहाँ पर एक्सिस बैंक इंडियन ऑयल का रुपए credit card हो गया, यहाँ पर एक्सिस बैंक का अमेजोन credit card हो गया, और यहाँ पे जो भी ज्वाइनिंग फ़ी हो गया, एनुअल फ़ी हो गया, सारा में आपको यहाँ पर डिटेल में देखने को मिल जाएगा। तो जो भी आप credit card अप्लाई करना चाहते हैं वो आप इसके ऊपर यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप चेंज करेंगे और उसके बाद इस कार्ड पर इस तरीके से क्लिक करने के बाद और सेलेक्ट करने के बाद इस कार्ड पर इस तरीके से आप टैप करेंगे और टैप करने के बाद आपको फिर से क्या करना है, यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आपका जो मोबाइल नंबर है जो आपने भी एंटर किया है उस पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी जो भी आता है आपको ओटीपी जो है यहाँ पर इस तरीके से ओटीपी यहाँ पर एंटर करने के बाद इस तरीके से आपको I agree term and condition पर क्लिक कर देना है और इस तरीके से टिक करेंगे और टिक करने के बाद यहाँ से एक बार I agree पर क्लिक करना है और फिर से आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करने के बाद ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से नाम हो गया, जो भी आपका पैन कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ है, यहाँ से टाइटल हो गया और उसके बाद जेंडर हो गया, जो भी आप कार्ड पर नाम रखना चाहते हैं वो हो गया, मदर नेम हो गया, फादर नेम हो गया, यहाँ पर स्टेटस हो गया, मैरिटल स्टेटस हो गया, सिंगल है या फिर मैरिड है वो आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से एंटर रेसिडेंस एड्रेस हो गया, एंटर ऑफिस एड्रेस, जिस भी एड्रेस पे आप रहते हैं, ईमेल आईडी, फिर आप यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक करें। और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है like to receive your card residence address पे आप चाहते हैं या फिर ऑफिस एड्रेस पर, तो आप इस तरीके से यहाँ पर टिक करेंगे और टिक करने के बाद यहाँ से इसे ईमेल आईडी में स्पेस आपको कहीं भी नहीं लिखना है और उसके बाद इस तरीके से आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है कि आप सैलरीड पर्सन हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉय हैं, तो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे अपने हिसाब से। और उसके बाद जो भी आपका यहाँ पर एनुअल इनकम हो गया, एम्प्लॉय सेक्टर हो गया, यहाँ से इस तरीके से सेलेक्ट करने के बाद इंडस्ट्री हो गया, जो भी आपका इंडस्ट्री है वो सिलेक्ट करने पर कितना दिन से आप काम कर रहे हैं, यहाँ से कंपनी नेम, उसके बाद आप यहाँ से सबमिट पर क्लिक करें। आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ये सेक्टर सेलेक्ट नहीं हुआ है तो उसके बाद जो भी आप यहाँ से सारा डिटेल आ, कोई भी आप एक बार जांच कर लें, सबमिट करने से पहले आप एक बार देख लें और उसके बाद ही आप सबमिट करें। जैसे आप सबमिट करते हैं तो देख सकते हैं Thank you for your interested application process has been यहाँ पर, और जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर रहेगा वो आपको भी हो जाएगा। और उसके बाद आपका बैंक की तरफ से आपके पास एक वेरिफिकेशन कॉल आएगा और उसके बाद आपका जो कार्ड है वो जो है कि कार्ड यहाँ पर अप्रूव होने के बाद आपका जो एड्रेस है उस पर सेंड कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप credit card अप्लाई कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप नहीं अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे आप लिंक रेफर करेंगे।
करेंगे।
डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे कार्डों का यहाँ पर नाम भी है और लिंक भी है। तो आपको क्या करना है, जो भी आप credit card अप्लाई करना चाहते हैं उस पर एंटर करने के बाद लिंक ओपन करने के ओटीपी से वेरीफाई करने के बाद ये वाला यहाँ पर ऑप्शन आता है, शेयर का ऑप्शन आता है। जैसे आप शेयर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इसको जो है कि कहीं भी व्हाट्सएप पे हो गया, आ, इसको जो है कि लिंक आप शेयर कर सकते हैं या फिर फेसबुक पे कहीं भी पोस्ट कर सकते हैं। और जैसे आपके लिंक थ्रू कोई भी credit card अप्लाई करेगा तो उसका जो भी यहाँ पे जैसे जिस भी कार्ड का जितना रिवॉर्ड होगा, कैशबैक होगा, आपको कैश करो के अकाउंट में इस तरीके से यहाँ पर जो भी है आपको क्रेडिट यहाँ पर माई अर्निंग में देखेंगे वॉलेट वाला जो ऑप्शन है, इस तरीके से आपको टोटल अर्निंग यहाँ पर माय ऑर्डर्स में आपको इस तरीके से व्यू होता रहेगा कि आप जी कब कब कौन कौन से credit card अप्लाई हुआ है, तो जो भी आपका अर्निंग होगा तो इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखाया जाएगा। और उसके कैश करो का लिंक भी आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो जा करके डाउनलोड कर सकते हैं।